ओके अधिये स्टुडेंट्स अभी टनेच टाक्स स्कीम करके जो है वह पढ़ेंगे छोटा सा स्कीम है वैसे तो ज्यादा डीप में जाके पढ़ने की जरूरत नहीं है बेसिक्स अपको पता होना चाहिए हाउ टू कलिकले टनेच टाक्सेशन टनेच टाक्सेशन जैसे कंपनी का है और शिपिंग कंपनी की कपासिटी को लेकर कितना उनका वेट क्यारी करने का कपासिटी तो उनकी कपासिटी को लेकर उन्होंने एक स्कीम निकाला हुआ है जो स्कीम में आपको पहले बता देता हूं कि कि कितना ही स्कीम में अगर आप आते हो तो कितना इंकम ट पढ़ेगा आभी उपर जाके अगर कॉलिफाइंग शिप का नेट टनेज अप टू थाउजन केजिए मतलब अप टू थाउजन टन है अगर उसका कपासिटी अप टू थाउजन टन तो सर टनेज इंकम निकलेगा कैसे तो 70 फॉर इच हंड्रेड टन तो यह 70 पर टन नहीं है 70 पर टन होता हो और अगर आपकी 700 टन की अगर कपासिटी होती तो 700 टन इंटू 70 करते नहीं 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 700 इंटू 70 डिवाइड बाइं 100 करना पड़ेगा पो क्यूंकि आपको यहां पर 70 फॉर इच हंड्रेड टन बोला गया है 70 फॉर इच हंड्रेड टन बोलो यह लैंग्वेज के लिए रहे क्या यह आपको बाइहाट करना पड़ेगा यह टेबल आपको रटना करना पड़ेगा नंबस का कोई लॉजिक नहीं रीडिंग समझ में आया कि आपको जरा प्लीज रिप्लाइ करो कैसे इसको अप्लाइ करना है टैनेच कपासिटी बेसिस पर लगाना है एकसीडिंग ताउजन अगर होगा बट नाट मोर देन तेन ताउजन तो अभी आपकी वेसल और थोड़ी बड़ी हो गई थाउजन से जादा है जैसे थ्री ताउजन है फोर ताउजन है फाई ताउजन है तो क्या करोगे आप तो अप्टू सेवन अप्टू थाउजन का तो कैसे हुआ रहेगा थाउजन टन का तो हमने कैसे कंप्टूट क्या होगा सर थाउजन टन इन्टू सेवेंटी डिवाइड बाए हंडड़ अगर आप करते तो यह दो जिरो चलेगे यह दो जिरो चलेगी मल्टिप्लाइ करोगे तो यह देखो 700 आता है तो 700 रुपीज फ uireट वैड़न टन का 53 के हिसाब से करेंगे तो रेट हमनेने कम कर दिया या क्योंकि क्या होता है जितनी बड़ी वेसल है ना उतना आपका net operating revenue कम हो जाता है this is the logic क्योंकि जितनी ज़्यादा आपकी वेसल होती है अब उतना ज़्यादा discount वगरा देते हो क्योंकि बहुत बड़ी वेसल अब छोटे consignment ले इंडिया में लेकर नहीं होगे foreign से या किसी एक country से दुसरे country में नहीं लेकर जाओगे अगर आपकी वेसल बहुत बड़ी होती है mother vessel होती है तो आपको उतना ज़्यादा discount देना पड़ता है तब ही जाके आपके पास quantity आपके पास टन शिप्मेंट ले आती है तो 53 for each of 100 tons exceeding thousand tons जितने भी होंगे तो 5000 के उपर है 53 into tons जितने भी excess ton है divide by 100 आपको करना पड़ेगा सर वही अगर 10,000 के भी उपर गया तो 10,000 के उपर गया तो calculate करके बताओ मुझे ज़रा thousand into 70 divided by 100 is equal to 700 होता है और calculation आप मुझे करके दिखाओ 9,000 tons into 53 divided by 100 कितना होता है बता मुझे आप प्लीज केलशी यूस करो और मुझे नंबर बता दो 9,000 tons into 53 divided by 100 कितना होता ही है 4770 होता है 4770 होता है 4770 होता है प्लस 700 इनका टोटल करेंगे तो यह कितना आता है इन दोनों का टोटल करेंगे तो 5470 आता है तो आपको यह नंबर by heart करनी की ज़रोत नहीं है exact 10,000 होगा तो 5470 slab जैसे आप apply करते हैं वैसी apply करना है इसको 5470 आपको by heart नहीं करना आपको पता होना चाहिए 5470 आया कैसे है 10,000 का टैनेज अगर मेरा होगा तो 1000 को 70 पर 100 तन के rate से multiply करना है और जो balance 9,000 है उसको 53 पर 100 तन के किसब से multiply करना है तो यह 5470 आया सर उसके उपर भी जो है उसके उपर जो है उसको 42 पर 100 तन से multiply करना है 10,000 के उपर जितना भी रहेगा उसको multiply करना है आपको 42 पर टन से 25,000 तक तो अभी और एक calculation करो मेरे लिए please 15,000 तन multiply by 42 डिवाइड बाइ 100 यह कितना आता है यह 6,300 आ रहा है 6,300 प्लस 4770 प्लस 700 यह कितना आ रहा है देखो 11,770 आएगा तो यह देखो 11,770 यहां पर आ गया और 25,000 से अगर जादा हो जाएगा तो आपको पर 100 टन 29 रुपिस से multiply करना है यह आपका daily income है daily income ठीक है ना daily income है सर मेरी जो वेसल की capacity अगर होगी वेसल की capacity उन्होंने rounding of 100 टन में अगर नहीं दी होगी मतलब last के जो digit होगी यह अगर thousand यहां पर कैसे 10,000 है तो मेरा अगर 10,578 अगर ऐसा कुछ होगा तो तो सर उसको rounding off करना होता है in the multiple of 100 टन तो यह multiplication of 100 टन में मतलब 50 से जादा अगर होगा तो higher side पे 49 अगर होगा तो इग्नोर कर दो तो यह 57 10,578 को इसको read किया जाएगा 10,600 टन कि समझा मैंने क्या बोला आपको 110 110 का multiple करना परता है capacity को अगर kilogram होगरा भी बता दिया है तो kilogram को ignore करो यहां पर हम ton की बात करें आप kilo अगरा लेकि बेट की ज़रूत नहीं है such tonage is not multiple of 100 then the last figure that amount is 50 ton or more तो increase करेंगे next 100 ton को यह मैंने बता दिया और last figure अगर less than 50 होगा तो lower 100 को लिया जाएगा sir अगर एक बार आप इस tonage taxation में आओगे तो आपको और कोई deduction या सेट आप नहीं मिलेगा यह directly income आ जाता है यह आपका directly income है यह PGVP income है तो यह sir इतनी बाते यहां पर मैंने कर ली the tonage income of tonage tax company पहले तो यह company को ही applicable है tonage tax company for the previous year shall be the aggregate of the tonage of the income of each qualifying ship computed in accordance with the following provision the tonage income of each qualifying ship shall be a daily tonage income of each ship multiplied by कितने दिन से multiply करोगे number of days in the previous year or number of days or days in a part of the previous year in case ship is operated by the company as a qualifying ship only for the part of the previous year तो अगर आपने नया ship लिया होगा last year में तो आपको देखना पड़ेगा कि कितने दिन आपने अपने अपरेट किया अगर आपने पूरे दिन आपरेट किया पूरा साल आपरेट किया होगा तो 365 से multiply करो लेकिन अगर आपने 200 डेज्यों अपरेट किया तो 200 डेज् इतने होंगी इसको यह भी multiply किया क्योंकि जो वाल्यू निकलती है यह डेली टनेश की वाल्यू निकालता है फिर आपको multiply by number of days करना पड़ेगा तब जाके आपका actual income निकलेगा तो यह हो गया computation सर यह तो computation ही सीखना important है किसमें से टनेश taxation में उसी के उपर question आएगा बाकी general language जो लिखी हो में फटाफट आपको बता देता हूँ अभी क्योंकि आपका responsibility काम होना चाहिए न आपको पता होना चाहिए कि क्या पढ़ना है आपको जो पढ़ना है मेने मेन पढ़ना है वो बता दिया भी आपको अभी general बाते भ टनेश टाइट स्कीम आरेज फॉलोग इडिशेम अपर इस प्रिजम टैसेशन मतलब यहां पर एक्चुल में आलावन से डिस अलावन से में टेनेंस और बुक्स अपकाउंट वो सब नहीं हो रहा है इडिज़ इस प्रिजम टैसेशन वेर नोशनल इंकम आराइजिंग फ् 25 में तो 25 परसें आपली 30 में तो 30 परसेंट में टैक्स होगी टैक्सिस पेबलिवन इडियलाउसिंग यहां पर इन्फोर पड़ेगा, a company में opt for the scheme and once option is exercised, there is a lock-in period of 10 years, ओहो यह देखो, 44 AD में lock-in period 5 years का था, यहां पर 10 years का है, तो यह भी एक important बात है, if company opt-out, it is divided from re-entry for 10 years, तो आप कभी भी exit ले सकते हो, exit लेने में हमें कोई problem नहीं, लेकिन जबी भी आप exit लोगे, आप re-enter मही कर सकते हैं, और 10 साल के लिए, यह 44 AD में 55 का combination है, 5 year का lock-in period होता है, exit लोगे, तो और और 5 साल आप नहीं आ सकते हैं, उसी के जैसा है, Since it is a professional regime of taxation, certain conditions like reserves and training etc. are required to be made, तो इन्होंने कुछ conditions बताए कि आपको reserve भी create करना पड़ेगा, आपको अपने staff को training भी देना पड़ेगा, ऐसी बात है, क्योंकि industry home grow करना चाहते हैं, A company में expelled in certain circumstances, company को भार भी निकाला जा सकता है, company owning at least one qualifying ship, आपके पास एक तो आपकी खुद की ownership होने चाहिए, बाकि आप बेस, lease out करकी चलाओ, लेकिन खुद का एक तो qualifying ship आपके पास होना चाहिए, अगर आप fishing करोगे, अगर आप fishing करोगे, तो ship disqualified हो जाती है, to some extent उन्होंने allow किया हुआ है, लेकिन हम fishing vessels की बात नहीं करें, हम tonnage की बात करें, जहाँ पे container load करके shipping किया जाता है, certain types, the business of operating qualifying ship is to be considered as a separate business and separate accounts are to be maintained, section 115 which gives the manner of competition of daily tonnage income, which when multiply by number of days the ship operated will give you total tonnage income from the ship, a company doing at least one ship may charter in a ship subject to the certain limit of this, वो सब उन्होंने बोलाई कुछ charter अगरा भी कर सकते हो, भाड़े पे भी ले सकते हो, a company opting for the scheme is not allowed for any set of, nor any depreciation allowed, however both the loss and depreciation are deemed to be having allowed, तो माना जाएगा कि आपको depreciation भी दे दिया है, बाकि सब दे दिया है, same बात है, same बात है, जो 35 AD की है, अपना 44 AD की है, वही बात नहीं हापे भी की गई है, although depreciation is not allowed, it is necessary to bifurcate qualifying ship and non qualifying ship at the time of company, join the ship, 100 and VK lays down the method of allocating the return down value, कैसे हो depreciation कैसे निकाल के, उनको कैसे allocate किया जाएगा, हो सारी बात है कि यह भी important नहीं है, the profit from business of operating qualifying ship will not be taken for the consideration for the purpose of Matt, as per 115 भी, Matt में से exemption दे दिया, फिर यहाँ पर procedure वगरा लिखा है, यह पढ़ लेना, आप लोग पढ़ना है तो, इतना important नहीं है, qualifying ship, ठीक है, option है, obviously mandatory नहीं है, आपके पास choice है, a company shall be regarded as operating a ship, if operate any ship, whether owned or chartered by it and include the case even a part of the ship has been chartered by it, तो पूरा vote अगर आपने नहीं लिया है, 30% अगर ship अगर आपने लिया है, तभी यह माना जाएगा, कि आप इस business में हो, slot charter बोलते हैं उसको, या space charter, however company is not regarded as operating ship, which has been chartered out by it, a bare boat charter come, demices in terms of the bare boat charter term for paid exceeding 3S, अगर आपने अपनी boat को भाड़े पे दे दिया है, तो आपको नहीं माना जाएगा, कि आप इस business में हो, क्योंकि आप तो फिर भाड़ा कमा रहे हो, आप business तो कर नहीं रहे हो, shipping business, तो वो यह कहाँ पर उन्होंने बोला है, qualifying ship की यहाँ पर बात की गई है, sea going vessel होनी चीए, 15 तंका तो net capacity इसका होना चीए, merchant shipping act में registered होना चीए, valid certificate होना चीए, यह सब बाते इन्होंने की गई है, हाँ, यह क्या नहीं होता, qualifying ship क्या नहीं होता, negative list देख लो इसकी, factory ship है, pleasure craft है, harbor है, river ferries है, she going safe है, for main purpose for which it is provision of goods and services, मतलब आप restaurant वगरा चलाते हो, offshore installation है, fishing vessel है, and qualifying ship which is used for fishing, fishing, अगर आप qualifying ship को fishing के लिए यूज करें, for period of more than 30 days, during the previous year, 30 दिन तक यूज करोगे हमें कोई problem ही, लेकिन 30 से ज़्यादा दिन के लिए अगर यूज करोगे, तो वो भी disqualified हो जाएगा, qualifying company मतलब Indian company को ये benefit दिया गया है, place of effective management इंडिया में होना चीए, at least one qualifying ship होना चीए, और main business इनका business of operating ship होना चीए, कि उन्होंने बोल दिया है, tonnage income की मैंने बात कर ली, loss का benefit नहीं मिलता, deductions नहीं मिलता, 115JB applicable नहीं होता, that's all.